आईटी मंत्री केटीआर ने ट्वीट किया कि तेलंगाना का नया सचिवालय शुरू करने की तैयारी हो रही है। केटीआर ने अपने Twitter अकाउंट में कहा कि सीएम केसीआर कुछ महीनों में तेलंगाना शहीदों के स्मारक स्तूप और 125 फीट अंबेडकर की प्रतिमा के साथ नए तेलंगाना सचिवालय का उद्घाटन करेंगे। मंत्री केटीआर ने कहा कि सचिवालय लगभग 200 वर्षों तक बरकरार रहने के लिए बनाया जा रहा है। इसके लिए अधिकारियों और निर्माण कंपनी ने विशेष ध्यान दिया है। चैम्बरों का निर्माण, interior design, electrical, plumbing, work station की स्थापना, कलरिंग, फ्लोरिंग, मार्बल्स, पोर्टिको का निर्माण, ये सभी विभिन्न प्रकार के कार्य एक साथ किए जा रहे हैं। केटीआर ने कहा कि तीन शिफ्टों में करीब 2000 कर्मचारी काम कर रहे हैं। गृह मंत्री महमूद अली ने कहा कि हाल ही में अहमदाबाद, गुजरात राज्य में आयोजित छठी राष्ट्रीय जेल ड्यूटी मीट में तेलंगाना शीर्ष पर रहा है। गृह मंत्री ने अपने कार्यालय में विजेताओं को सम्मानित किया। जेल विभाग के डीजी जितेंद्र, आईजी राजेश और अन्य जेल अधिकारियों ने बैठक में भाग लिया। बैठक में अधिकारियों ने राष्ट्रीय कर्तव्य बैठक में तेलंगाना की शीर्ष स्थिति की विवरण का खुलासा किया। इस ड्यूटी मीट में कुल 19 राज्यों और 960 खिलाड़ियों ने भाग लिया और तेलंगाना जेल विभाग के अड़सठ कर्मचारियों ने तीन दिनों तक इस ड्यूटी मीट में भाग लिया और उत्कृष्ट प्रतिभा दिखाई। छह स्वर्ण, एक रजत और दो रजत पदक के साथ चार ट्रॉफियां जीतने के अलावा तेलंगाना राज्य सबसे अधिक पदक जीतकर देश में शीर्ष पर रहे। अभिनंदन कार्यक्रम में गृह मंत्री ने देश में प्रथम पुरस्कार प्राप्त करने के प्रयासों के लिए कारगर विभाग के डीजी जितेंद्र और आईजी राजेश की विशेष रूप से प्रशंसा की। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय ने कहा कि पीएफआई ने वर्ष 2040 तक भारत को इस्लामिक स्टेट बनाने की साजिश रची है। उन्होंने प्रजा संग्राम पदयात्रा के दौरान नागोल में आयोजित बैठक में यह टिप्पणी की। एमआईएम की छत्रछाया में Popular Front of India MIM काम कर रहा है। संजय ने आरोप लगाया कि टीआरएस का संबंध पीएफआई से है, टीआरएस पोषण कर रही है। बंडी संजय ने कहा कि सरकार को पीएफआई के बारे में तब तक कोई जानकारी नहीं थी जब तक एनआईए ने आकर तलाशी नहीं ली। उन्होंने कहा कि केवल बीजेपी ही एमआईएम के विरोध को रोकेगी। उन्होंने कहा कि राज्य में ऐसी स्थिति है जहां केसीआर का परिवार तब तक कुछ नहीं कर सकता जब तक उन्हें रिश्वत नहीं दी जाती। संजय ने आलोचना की कि केसीआर का परिवार किसी भी घोटाले में भूमिका निभाता है। राज्यसभा सदस्य बड़गुला लिंगैया ने कहा कि बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय अपनी हद छोड़कर बात बयान दे रहे हैं। हालांकि वह सांसद के पद पर है, उन्हें इस तरह के विवादास्पद बयान नहीं देने चाहिए। उन्होंने कहा कि बंडी संजय द्वारा घुटने टेक कर यात्रा करने से कोई विश्वास नहीं कर रहे हैं। लिंगैया यादव ने कहा कि संजय सांप्रदायिकता भड़काने के उद्देश्य से बयान दे रहे हैं। कानून सबके लिए सम्मान है।
पुराने शहर और अन्य क्षेत्रों के लिए यह अलग नहीं है। उन्होंने आलोचना करते हुए कहा कि वे झूठ बोल रहे हैं। पदयात्रा के दौरान लोगों से झूठ बोलकर गुमराह करने का प्रयास किया है। उन्होंने चेतावनी भरे शब्दों में कहा कि बंडी संजय में दमखम है तो पीएम मोदी से राष्ट्रीय स्तर पर दलित बंधु योजना के अमल में लाने को कहा। मंत्री सबिता इंद्रा रेड्डी ने बीजेपी नेता बंडी संजय से सवाल किया कि महेश्वरम निर्वाचन क्षेत्र में स्थापित होने वाली आईटीआईआर परियोजना को रद्द क्यों किया गया। सरूरनगर डिवीजन में पेंशन वितरण के बाद उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधा। पिछले आठ सालों से केंद्र में सत्ता में रही बीजेपी द्वारा तेलंगाना को पैसा नहीं दिया जा रहा है और फंड नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने आक्रोश व्यक्त करते हुए कहा कि राजनीतिक लाभ के लिए बंडी संजय द्वारा प्रजा संग्राम यात्रा की जा रही है। हालांकि बीजेपी ने राज्य के साथ सौतेले व्यवहार किए हैं। राज्य के हिस्से को मिलने वाली निधि और परियोजनाओं को पूरा करने के लिए जरूरी राशि मंजूर कर उपलब्ध नहीं करा रही है। साथ ही राज्य को दिए जाने वाले बकाया भी नहीं दिया जा रहा है। इस तरह रवैया अपनाने वाले बीजेपी को किसी भी तरह की यात्रा करने का कोई अधिकार नहीं है। यह लोगों को गुमराह करने हेतु जारी यात्रा है। सिकंदराबाद छावनी छठे वार्ड के साई बाबा कॉलोनी की यह घटना है। इस वार्ड में जन्मदाता पिता ने अपनी जान जोखिम में डालकर अपने बेटे की जान बचाने के लिए अपना अंग दान कर दिया। गंगैया का बेटा साइलू इकतीस साल का है और छावनी छठे वार्ड के सीतारामापुरम के एक गरीब परिवार से ताल्लुका रखता है। वह कुछ दिनों से किडनी की समस्या से जूझ रहा था। अस्पताल के डॉक्टरों की सलाह के अनुसार वह किडनी बदलने के लिए डोनर की तलाश कर रहे थे, लेकिन जब कोई आगे नहीं आया तो उन्होंने खुद बेटे को अपनी किडनी डोनेट करने की तैयारी की। बोर्ड के पूर्व सदस्य पांडु यादव ने चिकित्सा कारणों के से सायन्ना से संपर्क किया और स्थानीय विधायकों से सायन्ना से संपर्क किया। तत्काल विधायक ने सीएम राहत कोष से ढाई लाख की राशि मंजूर कराने में काफी मशक्कत की। गंगैया ने इसके लिए विधायक सायन्ना और बोर्ड के पूर्व सदस्य पांडु यादव को धन्यवाद दिया। हैदराबाद के नामपल्ली स्थित गांधी भवन में प्रदेश कांग्रेस प्रतिनिधियों की बैठक आयोजित की गई। बैठक में राहुल गांधी द्वारा एआईसीसी की कमान संभालने हेतु पेश प्रस्ताव को सर्वसम्मति से मंजूर किया गया। प्रदेश कांग्रेस के रिटर्निंग ऑफिसर सांसद राजमोहन उन्नीतन की अध्यक्षता में हुई बैठक में पीसीसी अध्यक्ष रेवंत रेड्डी, सांसद उत्तम कुमार रेड्डी, सीएलपी नेता भट्टी विक्रमार्क, पार्टी नेता श्रीधर बाबू, गीता रेड्डी और तीन सौ से अधिक प्रतिनिधियों ने भाग लिया। पार्टी के प्रतिनिधियों ने इस अवसर पर पेश किए गए दो प्रस्तावों को मंजूरी दी। पार्टी नेताओं ने कहा कि जहां एक प्रस्ताव पारित किया गया, जिसमें पीसीसी सदस्यों के चयन की जिम्मेदारी एआईसीसी को सौंप दी गई। राहुल गांधी के लिए कांग्रेस की बागडोर संभालने के लिए एक और प्रस्ताव पारित किया गया है। भाजपा प्रदेश महासचिव गुजला प्रेमेंद्र रेड्डी ने कहा कि इस माह की पच्चीस तारीख को दीनदयाल की जयंती के अवसर पर पौधे रोपे जाएंगे। उन्होंने कहा कि गांधी जयंती के अवसर पर स्वच्छ भारत और वोकल टू स्थानीय कार्यक्रम भी आयोजित किए जा रहे हैं। टीबी मुक्त भारत के हिस्से के रूप में भाजपा कार्यकर्ता प्रत्येक टीबी रोगी के लिए स्वयंसेवक होंगे। उन्होंने कहा कि आज समाप्त हो रही बंडी संजय की प्रजा संग्राम यात्रा के चौथे चरण के अवसर पर अंबरपेट में एक विशाल सभा का आयोजन किया जा रहा है। मानवाधिकार आयोग अध्यक्ष न्यायमूर्ति चंद्रैया ने सुझाव दिया है कि छात्रों को अनुशासन के साथ अध्ययन करना चाहिए और बेहतर भविष्य के लिए आदर्श मार्ग बनाना चाहिए। उन्होंने सिकंदराबाद छावनी में तिरुमलगिरी और बोयनपल्ली में समाज कल्याण छात्रावासों को निरीक्षण किया। उन्होंने छात्रावासों में छात्रों के कमरों के साथ साथ रसोई, शौचालय और पुस्तकालय का भी निरीक्षण किया। इस मौके पर उन्होंने छात्रावासों के संचालन, छात्रों व कर्मचारियों को दी जाने वाली सुविधाओं के बारे में जानकारी ली। उन्होंने कहा कि उन्होंने भी एक छात्रावास में पढ़ाई की और इस स्तर तक पहुंचने के लिए कड़ी मेहनत की। छात्रों को सलाह दी जाती है कि वे न केवल सरकारी नौकरियों के लिए बल्कि निजी क्षेत्र में उत्कृष्टता प्राप्त करने की योजना के साथ आगे बढ़े। कार्यक्रम में सीआरओ श्रीनिवास, कानूनी सेवा प्रतिनिधि सुधीर और दयाकर ने भाग लिया। हैदराबाद रामंतपुर जेडपीएचएस हाई स्कूल ने अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासंघ मेडचल जिले के तत्वावधान में गरीब छात्रों को मुफ्त नोटबुक वितरित की। तेलंगाना राज्य पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष उप्पल श्रीनिवास गुप्ता, कॉरपोरेटर बंडारू श्रीवानी, किकिरनेनी चेतना ने कार्यक्रम में भाग लिया और छात्रों को नोटबुक और आवश्यक वस्तुओं का वितरण किया। श्रीनिवास गुप्ता ने प्रशंसा की कि केसीआर सरकार निजी शिक्षण संस्थानों के बजाय तेलंगाना में सरकारी शिक्षण संस्थान बनाएगी। क्वालिटी चावल दोपहर के भोजन से गरीब और मध्यम वर्ग के छात्रों का पेट भरते हैं। उन्होंने कहा कि उन्हें यह देखकर खुशी होती है कि वैश्य फेडरेशन कई गरीब छात्राओं को सेवा के नजरिए से समर्थन देता है और उनकी ज़रूरत को पूरा करता है। इस कार्यक्रम में स्कूल के प्राचार्य, छात्र नेताओं और वैश्य संघ के नेताओं ने भाग लिया। प्रारंभिक अवस्था में कैंसर का पता लगाने और रोगियों के जीवन काल को बढ़ाने के लिए तेलंगाना सरकार द्वारा राज्य भर में किए गए कैंसर स्क्रीनिंग परीक्षणों के परिणाम सामने आ रहे हैं। शहर में एमएनजे कैंसर क्लिनिक के तत्वावधान में मोबाइल बस के जरिए मरीजों के घर घर जाकर कैंसर जांच की जा रही है। न केवल ग्रेटर पर बल्कि विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। ये स्क्रीनिंग टेस्ट एक हफ्ते में दो से तीन स्पेशल कैंप के जरिए किए जाते हैं। चिकित्सा विशेषज्ञों का कहना है कि पंजीकृत कैंसर रोगियों में से 40 प्रतिशत से अधिक बिना यह जाने की उन्हें बीमारी है, जी रहे हैं, इसलिए बीमारी के बढ़ने के बाद वे गंभीर लक्षणों के साथ अस्पताल आते हैं। इसे ध्यान में रखते हुए तेलंगाना सरकार ने एमएनजे अस्पताल के माध्यम से बड़े पैमाने पर स्क्रीनिंग टेस्ट शुरू किया है ताकि कैंसर की बीमारियों की शुरुआत चरण में पता लगाया जा सके और मरीजों की जान बचाई जा सके। गांधीनगर डिवीजन की कॉरपोरेटर ये पावनी विनय कुमार ने वीवी नगर कम्युनिटी हॉल में तेलंगाना की महिलाओं को बतकम्मा उत्सव के लिए उपहार के रूप में साड़ियों की वितरित की। इस वर्ष पारंपरिक रूप से महिलाओं द्वारा मनाए जाने वाले तेलंगाना बतकम्मा उत्सव के आयोजन के लिए सभी प्रबंधन किए गए। कार्यक्रम में बीजेपी शहर के युवा नेता ये विनय कुमार, डीपीओ सुधाकर राव, यूडीसी अधिकारी मधु, बीजेपी नेता नवीन कुमार, आनंद राव, अरुण कुमार, प्रशांत, आग, आंगनवाड़ी टीचर प्रमीला, कौसरा बेगम, मतीन बेगम और स्थानीय महिलाओं ने भाग लिया। कई मायनों में अपनी अलग पहचान दिखाने वाले हैदराबाद शहर ने एक और उपलब्धि हासिल की है। यह देश के सबसे सुरक्षित शहरों में तीसरे स्थान पर है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो ने इस मामले का खुलासा किया है। कोलकाता देश का सबसे सुरक्षित शहर है, दूसरे नंबर पर पुणे है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2021 में 10 लाख लोगों के खिलाफ 2,599 अपराध किए गए। वहीं दिल्ली में 18,596 अपराध हुए। कोलकाता में 1,034 अपराध किए गए। पुणे में 2,568 अपराध किए दर्ज किए। उल्लेखनीय है कि तेलंगाना महज आठ साल में सुरक्षित शहरों की सूची में शामिल हो गया है। एक सुरक्षित शहर के नाम से तेलंगाना में निवेश बढ़ाने के अवसर है। शहर के श्री सत्य साई निगम में आठ दिवसीय इंडियन सिल्क एक्सपो शुरू हो गया है। यह सिल्क एक्सपो था। अपर सचिव वन पर्यावरण एम प्रशांति बुनकर सेवा केंद्र के प्रमुख doctor S Arun Kumar, socialite और उद्यमी शैलजा रेड्डी ने संस्थापक अन्नपूर्णा गाडेपल्ली के साथ आईआरए लाइफ सिल्क्स की शुरुआत की। पहली बार भारतीय सिल्क गैलरी ने भारत के बुनकरों और कारीगरों को बढ़ावा देने और हमारे देश की विरासत को संरक्षित करने में उनके असाधारण प्रयासों के लिए चार अलग अलग बुनाई समूहों को चार राष्ट्रीय पुरस्कार से विजेताओं को सम्मानित किया। अत्याधुनिक इंजीनियरिंग और तकनीकी जानकारी के साथ इलेक्ट्रिकल, डिजिटल और घरेलू उत्पाद ली ग्रैंड इंडिया ने बेगमपेट में अपना सोलहवां प्रायोगिक केंद्र लॉन्च किया है। इनोवेल इस उन्नत इलेक्ट्रिकल और डिजिटल व्यापार के आधुनिक पहलुओं पर जागरूकता पैदा करने की दिशा में अपनी सेवाओं का विस्तार करेगा। ग्रुप ले ग्रैंड इंडिया के सीईओ एमडी टोनी बेरलाड ने कहा, ये नया उत्पाद समय-समय पर हो रहे परिवर्तनों के अनुसार नए जमाने के ग्राहकों के लिए भी उपलब्ध है। इस योजना में कंपनी के प्रतिनिधियों के साथ ग्रुप ले ग्रैंड इंडिया के बिक्री निर्देशक समीर कक्कड़ ने भाग लिया। फिल्म कलाकार काव्या कल्याण राम ने सांसद संतोष कुमार द्वारा किए गए ग्रीन इंडिया चैलेंज के अंतर्गत जुबली हिल्स में पौधे लगाए। उन्होंने कहा कि ग्रीन इंडिया चैलेंज में भाग लेकर और पौधे लगाकर उन्हें खुशी हो रही है। सांसद संतोष कुमार द्वारा चलाया गया यह कार्यक्रम चार साल से चल रहा है और एक लाख पौधे लगाना खुशी की बात है। फिल्म कलाकार ने सभी से कहा कि आने वाली पीढ़ियों के लिए बेहतर वातावरण बनाने के लिए पौधे लगाने के लिए अपनी भूमिका निभाएं। जुबली हिल्स हाउसिंग सोसाइटी की प्रबंधन समिति को तेलंगाना हाईकोर्ट में बड़ा झटका लगा है। तेलंगाना हाईकोर्ट ने मैनेजिंग कमेटी को मिले अवैध जीओ पर नए सिरे से रोक लगा दी है। हाल ही में जुबली हिल्स हाउसिंग सोसाइटी प्रबंध समिति ने प्रबंध समिति को बिना कोरम के एक तरफा निर्णय लेने की अनुमति देने के लिए जीओ लाया है। जुबली हिल्स इंटरनेशनल सेंटर के अध्यक्ष सीवी राव ने हाल ही में इस अवैध जीओ पर हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। इसी समय तेलंगाना हाईकोर्ट ने सीवी राव द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई की। तेलंगाना हाईकोर्ट ने आदेश जारी किया है कि प्रबंधन समिति को समाज में अवैध गतिविधियों में शामिल नहीं होना चाहिए। हाईकोर्ट ने हाउसिंग सोसाइटी के सदस्यों को हटाने, सदस्यता का तबादला करने और जो पत्र नहीं है उन्हें सदस्यता नहीं देने के खिलाफ कड़ी चेतावनी जारी की है। जस्टिस के एम जोसेफ की अध्यक्षता वाली पीठ ने पिछले साल मीडिया में नफरत भरे भाषणों को लेकर दायर याचिकाओं पर सुनवाई की। इस मौके पर सुप्रीम कोर्ट ने अहम टिप्पणी की। एंकर प्राता का मानना है कि यह सुनिश्चित करना बहुत जरूरी है कि टीवी चैनलों पर अभद्र भाषा ना चले। मुख्य धारा के मीडिया और सोशल मीडिया में इस तरह के भाषण पर कोई नियंत्रण नहीं है। ऐसे समय में किसी को टीवी पर भड़काऊ भाषण देने से रोकना एंकर को अपना कर्तव्य समझना चाहिए। मीडिया की आज़ादी बहुत ज़रूरी है। हम अमेरिका की तरह एक स्वतंत्र समाज नहीं हो सकते हैं, लेकिन हमें यह जानने की ज़रूरत है कि इसे कहाँ रोकना चाहिए। पीठ ने कहा कि ये नफरत भरे भाषण इंसान की हत्या के समान है। सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई के सीधी प्रसारण के लिए मंच तैयार है। अगले सप्ताह से संवैधानिक पीठ के मामलों की सुनवाई का सीधा प्रसारण करने की व्यवस्था की जा रही है। भारत के प्रधान न्यायाधीश न्यायमूर्ति यू यू ललित की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई पूर्ण अदालत की बैठक में फैसला किया गया।
सुनवाई के सीधा प्रसारण पर सभी जजों ने सहमति जताई है। सुप्रीम कोर्ट के कर्मचारी उसी के मुताबिक व्यवस्था कर रहे हैं। 27 सितंबर के से मुकदमा की सुनवाई को लाइव करने की तैयारी की जा रही है। बताया गया है कि शुरुआत में केवल संवैधानिक न्यायालय के मामलों का सीधा प्रसारण करने का निर्णय लिया गया है। दरअसल वर्ष 2018 में सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई का सीधा प्रसारण करने की अनुमति दी गई थी। संविधान और राष्ट्रीय प्राथमिकता को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने उस समय संवैधानिक पीठ के समक्ष केवल कुछ मामलों के सीधे प्रसारण के लिए सहमति व्यक्त की है। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने पहले सुझाव दिया था कि सीजेआई की अध्यक्षता वाली पीठ द्वारा उठाए गए महत्वपूर्ण मामलों को पहला प्रसारित किया जा सकता है।